Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे NIT ROURKELA की। सो, इनकी तरफ से भी इनवाइट किए गए हैं एप्लीकेशंस फॉर phd एंड उसी को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आपको इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करना है जो कि है N I T R K L dot A C dot in. Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो, आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे नोटिस, लेटेस्ट न्यूज़ वगैरह के डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस हैं। सो नोटिस में आप देख सकते हैं एक तो फिफ्टींथ मई को लेटेस्ट आया है एग्जीक्यूटिव phd के लिए। देन यहाँ पे और भी नोटिफिकेशन है, नॉर्मल थर्टी अप्रैल को आया था रेगुलर phd के लिए। एंड, uh, उसके बाद तो देखिए ये एग्जीक्यूटिव phd फिफ्टींथ में, सिक्स्थ मई को विश्वेश्वर स्कीम के थ्रू भी आया हुआ है एंड तीन, तो बेसिकली तीन phd नोटिफिकेशन अभी एक्टिव हैं या आए हुए हैं एंड एप्लीकेशंस एक्टिव हैं। तो चलिए सबसे पहले रेगुलर phd का नोटिफिकेशन देखते हैं एंड उसके बाद बाकी भी देखेंगे। तो ओपन करते हैं सबसे पहले नोटिस। सो ये है नोटिफिकेशन थर्टी अप्रैल को आया था, ठीक है। And applications are invited online from interested and eligible candidates, ठीक है। एंड uh, बिना मतलब फेलोशिप के भी एडमिशन कंसिडर किया जाएगा। ऑल्सो जे आर एफ वगैरह हैं तो आपको इनकरेज किया गया अप्लाई करने के लिए, ठीक है। डिपार्टमेंट का नाम, code and indicative broad area दिया हुआ है। हम एरिया को नहीं देखेंगे, आपका जो डिपार्टमेंट है उसके सामने वाले एरिया को आप देखेंगे। एंड हम बस डिपार्टमेंट की फ़िलहाल बात करते हैं। So biotechnology and medical engineering है, देन सिविल इंजीनियरिंग है, chemical engineering is there, then ceramic engineer, sorry ceramic engineering, then computer science and engineering, chemistry, electronics and communication engineering, ठीक है। Next electrical engineering, then earth and atmospheric science, food process engineering, humanities and social sciences, industrial design, life science, mathematics, mechanical engineering, metallurgical and materials engineering, then mining engineering, planning and architecture, physics and astronomy, school of management, ठीक है। सो ये हो गए ट्वेंटी डिपार्टमेंट्स ओवरऑल। क्राइटेरिया क्या है, तो काफ़ी पॉइंट्स हैं, कई बार कंफ्यूजन भी होती है तो ध्यान दीजिएगा। सो मिनिमम रिक्वायरमेंट क्या है, देखिए M E, M tech, M S C engineering, M pharm, M arch, M plan, M des किया हो रिलेवेंट डिसिप्लिन में, six point five C G P A sixty percent marks के साथ, या अगर फर्स्ट क्लास है तो वो बोथ यू जी पी जी, ठीक है, दोनों लेवल्स पे होना चाहिए इतने परसेंट मार्क्स, ठीक है। बी क्राइटेरिया क्या है, तो देखिए ये अलग-अलग क्राइटेरिया लिखे हैं, राइट। बी क्या है कि अगर B tech, B S C engineering, B E, M S C, M C A, B R, इनमें से कोई डिग्री है आपके पास तो सिक्सटी फाइव परसेंट मार्क्स या सेवन सी जी पी ए चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे एम एस सी है बेसिक साइंसेज में सिक्सटी फाइव परसेंट मार्क्स है सेवन सी जी पी ए के साथ। एंड, uh, नेक्स्ट है for applicants with valid NET GATE, तो अगर गेट नेट है वैलिड तो उस केस में five zero point five C G P A या फाइव परसेंट मार्क्स का रिलैक्सेशन दिया जा सकता है, ठीक है। डी है M B S, M B V S C किया है सिक्सटी परसेंट मार्क्स या six point five C G P A के साथ, तो आप भी एलिजिबल हैं।
नेक्स्ट यहाँ पे है आ, ये वाली क्वालिफिकेशन दैट इज़ अगर M A M com M B M S C है एच एस एस में या मैनेजमेंट में या बी टेक है sixty point six point five C G P है सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ या फर्स्ट क्लास है तो उस केस में आप इन डिसिप्लिन्स के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। तो मार्क्स का क्राइटेरिया बेसिकली डिफरेंट है humanity social sciences and management के लिए, ठीक है। In addition to the above criteria, तो ये ई पॉइंट्स हो गए इनके साथ, ठीक है, ये क्राइटेरिया एडिशनल है जो आपको फुलफिल करना होगा। क्या देखिए, कैंडिडेट ने मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स या जो भी अगर फर्स्ट क्लास आपके इंस्टीट्यूट वगैरह में कुछ और है तो वो, या फिर six point five C G P A, ठीक है, थ्रू आउट द करियर आपने ये मेंटेन किया हो, मिनिमम इतने परसेंट मार्क्स हो। हाँ, डी आर सी डिसीजन ले सकती है और अगर जैसे हर आई मीन जो भी आपका जैसे tenth twelfth U G P G सब लेवल पे चाहिए इतने परसेंट मार्क्स, बट डीआरसी चाहे तो एक एग्जाम्पशन कर सकती है किसी भी एक रिजल्ट में, जैसे टेंथ ट्वेल्व बी ए इनमें से किसी भी एक में सिक्सटी से कम है तो भी आपको क्वालिफाई किया जा सकता है, ठीक है, मतलब आप एलिजिबल हो सकते हैं नेक्स्ट स्टेप के लिए। बट साथ ही साथ ये भी लिखा है if the candidate has qualified इनमें से कोई एग्जाम, तो मान लीजिए टेंथ ट्वेल्थ सब में सिक्सटी परसेंट है बट बी एस सी में या एम एस सी में नहीं है, ठीक है, बट आपके पास नेट है, तो ऐसा अगर है तो डीआरसी डिसाइड कर सकती है कि ओके आप एलिजिबल हैं नेक्स्ट स्टेप के लिए, एडमिशन के लिए, एंड किसी सिर्फ एक में रिलैक्सेशन दिया जा रहा है, क्यों? क्योंकि आपके पास गेट या नेट है, ठीक है। नेक्स्ट है रिजर्व कैंडिडेट्स हैं, रिजर्व कैटेगरी के हैं, तो आपके लिए फाइव परसेंट का रिलैक्सेशन है प्लस टू लेवल पे, राइट। इसी तरह से देखिए अलग अलग पॉइंट्स हैं, जैसे इंजीनियरिंग साइंस डिसिप्लिन्स के लिए मैथ्स हो प्लस टू में, ये ज़रूरी है। इसी तरह से अलग अलग पॉइंट्स हैं, तो प्लीज़ आप क्या करिएगा ना, आप फाइंड आई मीन सर्च कर लीजिएगा अपना जो भी डिपार्टमेंट है, सब्जेक्ट है, या फिर आप एक बार पॉइंट वाइज देख लीजिएगा, जहाँ पे आपको अपना सब्जेक्ट दिखे उस पॉइंट को, उस लाइन को ज़रूर से पढ़ लीजिएगा, राइट। नेक्स्ट है students without having qualifying degree in the primary disciplines. तो अगर मान लीजिए आपका मतलब आप जिस डिसिप्लिन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, वो प्राइमरी हो गई, बट आपकी जो डिग्री है वो उससे रिलेटेड किसी अलाइड सब्जेक्ट या डिसिप्लिन में है बट मेन में नहीं है, तो उस केस में क्या होगा, एडमिशन मान लीजिए हो जाता है तो आपको एक एडिशनल सिक्स क्रेडिट्स का कोर्स वर्क करना होगा उस पर्टिकुलर प्राइमरी डिसिप्लिन में, सो दैट जो बेसिक नॉलेज है वो आप ले सकें, राइट। यस, तो उसके बाद है रिजल्ट्स अगर अभी नहीं आए हैं, आपका रिजल्ट अवेटेड है, तो उस केस में भी आप अप्लाई कर सकते हैं। Date wait I mean sorry date लिखी हुई है, डेट मेंशन की गई है, सो उस डेट से पहले आपको जो भी सबमिट करनी है डिग्री वगैरह वो करनी होगी, राइट। नेक्स्ट है क्वालिफाइंग डिग्री एंड जो प्राइमरी डिसिप्लिन्स है, तो यहाँ पे प्रॉपरली मेंशन है, जैसे सबसे पहले बायोटेक एंड मेडिकल इंजीनियरिंग है बीएम, तो यहाँ पे मास्टर्स डिग्री इनमें से किसी में होनी चाहिए, नहीं है अलाइड में है तो उस केस में कोर्स वर्क करना होगा सिक्स क्रेडिट का, ठीक है। बट येस डिपार्टमेंट वाइज ये जो एलिजिबिलिटी है ना स्पेसिफिकली इसको देख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे जी पैड नेट ये सारी चीज़ें भी दी हुई हैं, तो प्लीज़ राइट। सो बाकी डिपार्टमेंट्स हमने देखे हैं तो फिर से हम नहीं डिस्कस करेंगे, कुछ नोट में पॉइंट्स हैं तो प्लीज़ I know बहुत ज़्यादा बार कह रही हूँ, बट कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं ना जो आपको खुद से देखनी पड़ेंगी। एरियाज़ हम सब डिस्कस करेंगे तो फिर कोई पॉइंट नहीं रह जाएगा वीडियो का। ये तो बस हो गया कि टू द पॉइंट सारी चीज़ें मैंने पढ़ दी हैं, सो आप भी वीडियो नहीं देखोगे, राइट। तो इसलिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं बता देती हूँ। सो यस, एनीवे, जैसे नोट्स नोट में आप देख सकते हैं कि रेगुलर मोड ऑफ एजुकेशन अगर अवेलेबल है एंड आपने उसमें डिस्टेंस लर्निंग की है तो आप एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है। तो मतलब जैसे आपने मास्टर्स है, आपका मास्टर्स हो सकता था रेगुलर से, बट आपने डिस्टेंस से किया तो आप एलिजिबल नहीं हैं, कंसीडर नहीं किए जाएंगे। सेकेंड पॉइंट है रिसर्च स्कॉलर्स इंजीनियरिंग डिसिप्लिन में अगर आप अप्लाई करें तो उसके लिए है कि बीटेक डिग्री जिनके पास है, मान लीजिए एमटेक तो है बट उससे पहले एमएससी है या बीटेक है, अगर बीटेक वाला बंदा है, बीटेक वाला कोई कैंडिडेट है तो वो एलिजिबल होगा, आप नहीं होंगे। आप मतलब प्रेफरेंस में आप सेकंड होंगे, वो फर्स्ट होंगे, ठीक है। इसी तरह से थर्ड पॉइंट है कि जैसे मेन जो प्राइमरी डिसिप्लिन है, जो बैकग्राउंड आपका है उससे रिलेटेड नहीं कोई और बैकग्राउंड है, तो उस केस में जो भी डीआरसी चाहे वो कर सकते हैं, उनका डिसीजन होगा। अकेडमिक रिक्वायरमेंट में जो भी ये कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं इनके लिए रिलैक्सेशन नहीं है, क्योंकि जो बेसिक एकेडमिक रिक्वायरमेंट्स है तो वो तो बेसिक चैलेंजेस फेस करने के लिए, तो बेसिकली उसमें कोई भी जो रिलैक्सेशन है वो नहीं है। ओके, तो बाकी ये देख लीजिए कि इवैल्यूएशन सिस्टम अगर ग्रेड में है तो सीजीपीए कंसीडर होगा, पर्सन मार्क्स में है तो परसेंटेज कंसीडर होगा, इंटरचेंजेबल नहीं है, राइट। एंड यस, बाकी है स्टूडेंट्स एक डिसिप्लिन के चाहें तो रिलेटेड डिसिप्लिन में भी एडमिशन सीख कर सकते हैं। सिलेक्शन का बेसिस एकेडमिक रिकॉर्ड होंगे, क्वालिफिकेशन का रेलेवेंस, रिसर्च इंटरेस्ट एंड बहुत सारी चीज़ें होंगी। फाइनेंशियल सपोर्ट ये इंपॉर्टेंट है। सो इंस्टीट्यूट फेलोशिप आपने देखा मिलेगी फिर फुल टाइम PhD कैंडिडेट्स को, तो उसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है देख सकते हैं आप कि इनमें से कोई है तो आप एलिजिबल हैं, आपने अप्लाई कर दिया। ड्यूरेशन देख सकते हैं, रेट ऑफ फेलोशिप भी आप देख सकते हैं। Okay, yes, thirty two years of age, देखिए ये इंपॉर्टेंट है। फेलोशिप देखिए अगर आपकी एज थर्टी टू हो जाती है तो आपने मान लीजिए थर्टी वन पे एडमिशन लिया तो थर्टी टू के बाद आपको नहीं मिलेगी fellowship. Okay, and S C S T women के लिए है यहाँ पे थर्टी फाइव ईयर्स। ओके, तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट यहाँ पे है जो इंडिविजुअल इंडिविजुअल एक्सटर्नल फेलोशिप्स हैं, तो ऑब्वियसली आपको इनकरेज किया गया है तो आप तो अप्लाई कर ही सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट नोट अगेन है, आई मीन फिर से है। सो, अगर इंस्टीट्यूट फेलोशिप, ओके ये इंपॉर्टेंट भी है। सो, आप मान लीजिए आपका एडमिशन हुआ इंस्टीट्यूट फेलोशिप से या प्रोजेक्ट फेलोशिप से, आपने किया एक दो साल, उसके बाद मिड सेशन आपने इंस्टीट्यूट को छोड़ दिया बिना प्रोग्राम कंप्लीट किए, उस केस में क्या है, the entire amount paid to him towards fellowship need to be return, पूरे पैसे वापस करने होंगे आपको बेसिकली, ठीक है। एंड ये मत सोचिएगा कि एडमिशन फ़ी वापस होगी या बाकी जो फ़ी है वो सारी चीज़ें नहीं वापस होंगी, लेकिन हाँ आपको फेलोशिप वापस करनी होगी। तो एडमिशन लेना है तो सोच समझ कर लीजिएगा कि छोड़ना छोड़िएगा मत, ठीक है। या फिर बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल जाती है कि आप रिटर्न कर देते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के तो वेल एंड गुड, तब तो कर ही सकते हैं। यस, तो यहाँ पे आप और भी जो पॉइंट्स है अकोमोडेशन वगैरह से रिलेटेड इनको देख सकते हैं। फ़ीस स्ट्रक्चर क्या है, देखिए फ़ीस इतनी ज़्यादा है बट याद रखिएगा ये नहीं वापस मिलने वाली। रिफ़ंड ऑफ फ़ी, ओके तो ये है रिफ़ंड है, बट ये तब है ना जब कुछ वो होता है कि इतने टाइम तक एडमिशन के बाद अगर आपने छोड़ दिया तो उस केस में एंटायर मिलेगा या कुछ परसेंट कट के मिलेगा, ये वो वाला रिफ़ंड ऑफ फ़ी है, राइट। बट हाँ, एक बार पढ़ लीजिएगा, देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा, उसके बाद अप्लाई कर दीजिएगा। अगर अप्लाई करने का डिसीजन होता है तो ये है लिंक, इसके through you have to apply. 500 application fee है, सभी के लिए सेम है, ये प्रोसेस फॉलो कर लीजिएगा, आप अप्लाई ईजिली कर पाएंगे। हार्ड कॉपी नहीं भेजनी है। इंटरव्यू के टाइम अगर जाना हुआ, अगर इंटरव्यू के लिए सेलेक्ट हुए तो उस टाइम आपको ले जाना होगा एप्लीकेशन फॉर्म की कॉपी भी। डेट्स हैं यहाँ पे, सो लास्ट डेट जो है वो है ninth of June and application already active है, तो देख लीजिएगा। एंड बाकी जो डेट्स हैं कि कब होगा, तो रिटर्न एंड इंटरव्यू का वेन्यू तो NIT ROURKELA ही है, अट्ठाईस उनतीस जून को होगा रिटर्न इंटरव्यू, जो भी होगा दोनों होगा, जो भी साथ में ही होगा, ठीक है। तो twenty eighth and twenty ninth of June. बाकी डेट्स वगैरह हैं, रीच आई मीन कैसे पहुंचना है आपको इंस्टीट्यूट, वो यहाँ पे रूट दिया हुआ है। तो यस, कोई भी क्वेरी है तो आप इन्हें मेल कर सकते हैं। ओके, सो अब हम देखते हैं नेक्स्ट नोटिस या एडवर्टीजमेंट बेसिकली। सो यस, ये नोटिफिकेशन है फुल टाइम phd का विश्वेश्वरी स्कीम फेज़ टू के तहत सिक्स मई को नोटिफिकेशन आया है। So electronics and communication engineering है और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है, एरियाज़ देख सकते हैं। ई सी में थ्री सीट्स हैं फर्स्ट वाले एरियाज़ में, सेकंड वी एल आई डिज़ाइन वगैरह में एक सीट है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में टोटल थ्री सीट्स हैं। यहाँ की रिक्वायरमेंट्स आई मीन इस इस पर्टिकुलर कैटेगरी के अंडर डिफरेंट होती हैं। सो मास्टर्स डिग्री आपके पास होनी चाहिए रेलेवेंट एरिया ऑफ रिसर्च में along with bachelors, right. So ये है फर्स्ट क्लास के साथ, तो आप एलिजिबल हैं, ठीक है। उसके बाद है B E, B tech, B S C वगैरह होना चाहिए, eight point five C G P A, eighty percent marks के साथ किसी सी एफ टी आई से, साथ में गेट क्वालिफाई है तो आप भी एलिजिबल हैं, आप भी अप्लाई कर सकते हैं। तो दोनों में से एक क्राइटेरिया फुलफिल करते हो तो yes you can apply. GATE obviously mandatory है। इसके साथ ही साथ ये कुछ रिक्वायरमेंट्स है जो आपको फुलफिल करनी होगी। अम, जैसे देखिए लिखा है वही कि overall throughout academic career sixty percent से ज़्यादा मार्क्स आपके होने चाहिए, राइट। देन रिजर्व कैटेगरी के लिए है कि फाइव परसेंट का रिलैक्सेशन प्लस टू लेवल पे दिया जा सकता है। इंजीनियरिंग के लिए है कि डिसिप्लिन के लिए कि मैथ्स, मतलब बाकी सारे जो अभी हमने देखे ना पॉइंट्स वो सेम ही हैं। देन यहाँ पे है इस स्कीम के अंडर अब इसकी बात की गई है, ये इंपॉर्टेंट है। तो देखिए एलिजिबिलिटी क्या है एंड ये जो प्राइमरी डिसिप्लिन्स है वो दिए हुए हैं, तो प्लीज़ इनको देख लीजिएगा। इक्विवेलेंट डिग्री क्या है, देन रिजल्ट अवेटेड है, तो बाकी सारे जो पॉइंट्स हैं ना वो मोर और लेस सेम है जो अभी हमने रेगुलर phd के देखे थे। फेलोशिप यहाँ पे अमाउंट क्या है तो ये आप देख सकते हैं, thirty nine and forty four thousand respectively, like first second year में थर्टी नाइन, अराउंड थर्टी नाइन और उसके बाद से forty four. Then reimbursement, then R research contingency grant जो होता है वो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड है पर कैंडिडेट। देन यहाँ फीस स्ट्रक्चर है, then application fee and again यहाँ भी if I am not wrong same ही है। वेट, ओके, सो यहाँ पे तो वैसे नहीं लिखा है कि अगर आपने मिड सेशन छोड़ा तो रिटर्न करने होंगे पूरे पैसे, बट एक बार आप देख लीजिएगा, बात कर लीजिएगा, उसके बाद अप्लाई करेगा। इस कैटेगरी के लिए जो एप्लीकेशन फ़ी है वो वन थाउजेंड है। प्रोसेस सेम है, हार्ड कॉपी वगैरह नहीं भेजनी। यहाँ पे जो लास्ट डेट है वो थर्टी फर्स्ट ऑफ मे है। टेस्ट इंटरव्यू की डेट वैसे बाद में फिर से बताई जाएगी, बट अभी के लिए टेंथ ऑफ जून है। ओके, नेक्स्ट, यस, कैसे पहुँचना है वो यहाँ पे इंफॉर्मेशन है। सो ये है लास्ट नोटिफिकेशन जो कि एग्जीक्यूटिव phd प्रोग्राम के लिए है। सो, यहाँ पे फोर्टीन मई को आया है सबसे पहली बात। देन यहाँ पे देखिए ऑनलाइन एप्लीकेशन इनवाइट किए गए हैं। सेल्फ फाइनेंसिंग कैटेगरी है, राइट डिपार्टमेंट देख सकते हैं, एरियाज देख सकते हैं। तो मोर और लेस अगेन सेम डिपार्टमेंट्स हैं, बायोमेड एंड मेडिकल है, sorry biotechnology and medical engineering, then civil, chemical, ceramics, C S C, chemistry, E C E, electrical, then earth and atmospheric science, food process engineering, HSS, industrial design, life science, maths, mechanical engineering, MME, then mining, planning and architecture, physics and astronomy, school of management. Areas आपको देखने होंगे। एग्जीक्यूटिव phd के लिए क्या रिक्वायरमेंट है, तो आपने एम ई एम टेक वगैरह किया हो, सिक्सटी परसेंट मार्क्स या six point five C G P A के साथ, फर्स्ट क्लास होना चाहिए, B tech and M tech दोनों ही लेवल पे। देन यहाँ बी ई बी टेक है, डायरेक्टली अप्लाई कर, okay so wait, B E B tech M pharm M C A B arch है रिलेवेंट डिसिप्लिन में, तो sixty, sixty five percent marks के साथ तो आप भी एलिजिबल हैं। एम एस सी के लिए भी सिक्सटी फाइव परसेंट मार्क्स चाहिए एंड अगर गेट वगैरह है तो उस केस में फाइव परसेंट का रिलैक्सेशन मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जैसा हमने मेन जो रेगुलर में डिस्कस किए थे वही सारे पॉइंट्स हैं, बट हाँ एक बार देख लीजिएगा। जैसे यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आप अभी वर्क कर रहे हो, करंटली वर्किंग हो एंड आपने पोस्ट क्वालिफाइंग डिग्री जैसे मास्टर्स है तो उसके बाद एटलीस्ट टू इयर्स का जो वर्क है वो कंप्लीट कर लिया एंड करंटली वर्किंग भी हो, तो फिफ्टीन जून ट्वेंटी फोर तक दो ईयर का एक्सपीरियंस होना ही चाहिए एंड ऑब्वियसली वर्किंग भी हो। <laughs> सो या क्वालिफाइंग डिग्री क्या क्या है वो इन्फॉर्मेशन है, then discipline, special notes, fee वगैरह भी सारी दी है। कॉन्टैक्ट इसका सेक्शन देख सकते हैं, स्पेसिफिक यहाँ पे ईमेल आईडी एंड टेलीफोन दिया है, कोई इशू है तो आप कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा। अगेन कोई कन्फ्यूजन है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। एंड यस, वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो इसे शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। कोई इशू है तो कमेंट सेक्शन आपके लिए ओपन है। And yes, video I mean sorry channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा for more such information and updates. Thank you so much for watching.